आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। CBI, Central Bureau of Investigation, लेकिन उससे पहले आप हमारे एसएटी कोर्स में जरूर ज्वाइन करें, क्योंकि ये स्ट्रेस, एडिक्शन और टाइम को आप ऐसे मैनेज करोगे। टोटल 20 से 25 लेक्चर्स हैं, तीनों कोर्स है। तीनों कोर्स का प्राइस कितना है? कंबाइंड कोर्स हमने निकाला है जो सिर्फ आठ सौ रुपए में है। महंगे कोर्स हो गए थे, आपने बोला सर प्लीज इसका प्राइस कम कर दो, तो सिर्फ आपको समर कूपन कोड यूज करना है, ये कोर्स आपको आठ सौ रुपए का मिलेगा, पूरा कंबाइंड है। रिकॉर्डेड सेशन से दोस्तों 50 किताबों का रिव्यू, मजा आ जाइए आपको। आपने ऐसा मैथमेटिकल मॉडल और माइंड रिलैक्सेशन टेक्निक्स खत्म सब, stress management, time, everything, smart study कैसे करनी सब बताया मैंने। देखो यहां पे क्या है, सीबीआई ने सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन और इंटरपोल, इंटरनेशनल पुलिस ऑर्गेनाइजेशन जिसको हम कहते हैं, दुनिया की जो पुलिस है, दुनिया को कौन देखती है, दुनिया की भी एक पुलिस है जिसका हेडक्वार्टर लायन फ्रांस में है। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। पेरिस कल मैं एक पिक्चर देख रहा था, बहुत बढ़िया, वो, वो, वो किताब मैंने पढ़ी हुई है उसकी, लेकिन वो All Quiet on Western Front, गजब, वो मूवी आप जरूर देखिएगा। तो सीबीआई जो है इसने Interpol Global Academy, CBI की जो एकेडमी है जो कि गाजियाबाद में है, दिल्ली एनसीआर गाजियाबाद में है, तो इन्होंने Interpol Global Academy Network को ज्वाइन कर लिया है। ये दसवीं मेंबर बन गए हैं। अब डेवलपमेंट और delivery of joint training programme and research project में ये हेल्प करने वाला है। CBI Academy जो कि गाजियाबाद में है, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन है जो कि क्राइम इन्वेस्टिगेशन से डील करता है। सीबीआई के बारे में जान लें, कई बार मैंने बताया भी है। सीबीआई को केज्ड पैरेट बोला जाता है, कैसा तोता तो बंद है। कॉन्विक्शन रेट 70% है। भारत की सबसे एफिशिएंट ऑर्गेनाइजेशन है सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन। 1946 सीबीआई कोई स्टैट्यूटरी बॉडी नहीं है, बट ये जो दिल्ली सर्विस स्पेशल एक्ट है, ठीक है, तो इससे जो है डीएसपीई 1946, इस एक्ट से सीबीआई अपनी पावर ड्रॉ करती है। 1963, 1963 में इसको फॉर्म किया गया, संथमम कमेटी बनी थी, इसको फॉर्म किया गया और CBI Central Bureau of Investigation, फिर हमारी जैसे हर हर जगह पे एक अपनी इन्वेस्टिगेटिव एजेंसी होती है जो कि कमाल की होती है। सारे केसेस, सारे केसेस कोई भी, चाहे क्राइम का हो, चाहे फ्रॉड का हो, चाहे आ, कुछ भी, चाहे रेप का हो, कोई भी केस अगर सॉल्व नहीं हो पा रहा आप सीबीआई को दे दो। सीबीआई को केस कैसे दिया जाता है? सीबीआई को केस या तो सरकार देती है गवर्नमेंट, या फिर सुप्रीम कोर्ट देता है। सीबीआई खुद से नहीं ले सकता कोई केस, इसीलिए इसको केज्ड पैरेट बोला जाता है। यूनियन टेरिटरीज में ठीक है, वहां पे एक एक्सेप्शन है, बट बाकी हर जगह आपको सीबीआई को आदेश देना पड़ता है। साथ ही साथ जो स्टेट्स हैं स्टेट्स को भी कंसेंट देना पड़ता है। जैसे सीबीआई पुलिस के साथ काम करती है, तो जैसे मान लीजिए अभी वेस्ट बंगाल ने कंसेंट विड्रू कर लिया, तमिलनाडु ने वर्क कंसेंट जो है वो विड्रू कर लिया, आठ राज्यों ने जो कि गैर बीजेपी राज्य है उन्होंने अपना कंसेंट विड्रू कर लिया। क्यों? क्योंकि सीबीआई जब भी किसी भी राज्य में जाती है, क्राइम किसी राज्य में होगा तो उसका कंसेंट, उस राज्य का कंसेंट जरूरी होता है कि ठीक है कोई बात नहीं, आप आके यहाँ पे इन्वेस्टिगेशन कर सकते हो। अगर कंसेंट विड्रू कर लिया तो आप नहीं आ सकते, आ सकते हो लेकिन आपको हेल्प नहीं मिलेगी, जो इस क्योंकि पुलिस स्टेट सब्जेक्ट है, ठीक है। तो ये हिसाब किताब रहता है। तो सीबीआई को सबसे बड़ा यही है कि इसको केज पैरेट बोला जाता है। पॉलिटिक <clears throat> पॉलिटिकल इंटरफेरेंस बहुत ज्यादा है, सीबीआई को वो तो आजादी है ही नहीं जितनी देनी चाहिए। सीबीआई खुद से अगर केस को इन्वेस्टिगेट करे तो मजा ही आ जाए, फिर देखो बेटा कौन कौन अंदर होता है, पर इसीलिए शायद जानबूझ के इसको आजादी नहीं दी जाती है। वही इंटरपोल की बात करें तो इंटरपोल दुनिया की पुलिस है, ठीक है, जो यहाँ पे क्राइम एजेंसीज है जिसको एनसीबी बोला जाता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो इंटरपोल में पूरी दुनिया ही है, एक सौ चौरानवे देश है इंटरपोल में, और हर देश की जो क्राइम एजेंसी है वो इंटरपोल से एसोसिएटेड है। भारत में सीबीआई है, तो भारत की जो क्राइम एजेंसी है वो सीबीआई है, वो इंटरपोल से एसोसिएटेड है, यानी कि इंटरपोल के साथ साथ में मिलके। अब इंटरपोल नोटिस जारी करता है, जैसे रेड नोटिस होता है, है ना, सबसे बड़ा रेड नोटिस मतलब मोस्ट वांटेड, किसी के खिलाफ अगर रेड नोटिस इशू कर दिया तो यानी कि उसकी वो गया काम से, ठीक है बेटा ध्यान रखो, है ना। और, और भी बहुत सारे नोटिस मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं, मैं आपको बताता हूं। ग्रीन नोटिस होता है जिसमें वार्निंग्स दी जाती हैं, जैसे भाई बहुत सारे क्रिमिनल्स होते हैं, भागते हैं, तो ग्रीन नोटिस कि बेटा समर्पण कर दो वरना तुम गए काम से। येलो नोटिस होता है जो मिसिंग पर्सन, कोई अगर मिस हो गया है, कोई मिल नहीं रहा है, तो येलो नोटिस इश्यू किया जाता है। ऑरेंज नोटिस में थ्रेट अगर बहुत ज्यादा होती है। अब जैसे इंटरपोल मैंने क्या बताया कि पूरी दुनिया की क्राइम एजेंसीज के साथ मिलकर काम करती है, तो अगर मान लीजिए कि कोई बहुत बड़ा थ्रेट है, ठीक है, हमला होने वाला है, तो इंटरपोल जो है वो इशू कर देगा ऑरेंज नोटिस भारत को। ब्लू नोटिस जो है वो एडिशनल इंफॉर्मेशन के लिए होता है कि अरे सुनो यार, पुर्तगाल से एक डाकू तुम्हारे घर पे आया हुआ है, भारत से बोलेगा, सीबीआई से बोलेगा, उसकी इंफॉर्मेशन दो जरा, वो हमको पुर्तगाल को देनी है। पर्पल नोटिस जो है वो मॉडस ऑपरेंडी मेथड कैसा है, ठीक है, किसी कोई पर्टिकुलर क्रिमिनल डॉन या जो भी मोस्ट वांटेड आतंकी कुछ भी है वो कैसे काम कर रहा है। ब्लैक नोटिस जो है वो अनआइडेंटिफाइड बॉडीज को लेकर दिया जाता है। तो इंटरपोल और सीबीआई जो है वो साथ में मिलकर बढ़िया तरीके से काम करे, इसीलिए सीबीआई और इंटरपोल, सीबीआई ने इंटरपोल को ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। और बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि भारत के ज्यादातर जो अपराधी वो बाहर भाग जाते हैं, तो इसीलिए इंटरपोल की जो जानकारी है वो बहुत हमारे लिए हेल्पफुल होती है। तो मोहित गुप्ता जो कि CBI Academy के डीआईजी हैं और ग्लेन मार्टिन डेल मार्टिन डेल जो कि डायरेक्टर है, ठीक है, जो ट्रेनिंग है ये इंटरपोल के, तो इन दोनों ने लेटर्स ऑफ एक्सेप्टेंस, मतलब सीबीआई ने ये एक्सेप्ट किया है और उसके बाद सीबीआई ने इसको ज्वाइन किया है, जिसकी वजह से एफिशिएंसी बहुत बढ़ेगी। Three year old Interpol Global Academy Network, ये क्या करती है, इसी को ही ज्वाइन किया है, ये सपोर्ट करती है। अब ये इसमें आपको बताया जाएगा कैसे बढ़िया तरीके से इन्वेस्टिगेशन की जाए और अपने इन्वेस्टिगेशन को कैसे एडवांस किया जाए। तो अभी इस समय सीबीआई टेंथ मेंबर बना है और ये एक स्टेप एक आगे है कि हम एंगेजमेंट जो है इंटरनेशनल लॉ एनफोर्समेंट के साथ बढ़ाते जा रहे हैं। तो ये अच्छी बात है क्योंकि भारत को भी इससे अच्छी खासी मदद मिलती है। बाकी अगर आप देखो तो और भी प्रोग्राम्स कंडक्ट किए जाते हैं, सीबीआई इनके साथ भी काम करता है, जैसे यूएस होमलैंड हो गया, French embassy, FBI, UK NCA, UK RCMP. तो ये सब क्या है, ये सब और भी, जैसे अब आप सीबीआई में जैसे मान लीजिए जा रहे हो तो आपकी ट्रेनिंग खत्म नहीं होती। जैसे आप मिलिट्री में जा रहे हो ना तो मिलिट्री की तरफ से भी आप बाहर जाते हो, बाहर के अकेडमी से सीख के आते हो, ऐसे सीबीआई में भी होता है। तो और भी बहुत सारे ट्रेनिंग प्रोग्राम्स है, ठीक है। तो यही मार्टिन डेल ने बोला कि CBI Academy जो है बहुत ही प्रीमियर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है और एक्सट्रीमली वेल प्लेस्ड है, प्लेस्ड है, और हम इनके साथ काम करेंगे, मजा आएगा, और ये मजा मैं सबको देना चाहता हूँ, यही करेंगे। तो ये लेक्चर था छोटा सा, I hope आपको पसंद आया होगा, समझे होंगे। सीबीआई को अगर आपको ज्वाइन करना है, आप ब्यूरोक्रेट्स आईएएस बन सकते हो, आईएएस बनोगे तो हो सकता है सीबीआई की टॉप पोजीशन मिले, आईपीएस बन सकते हो, मतलब आपको UPSC निकालना नहीं तो डायरेक्ट ज्वाइनिंग SSC सीजीएल से होती है, ठीक है। एसएससी सीजीएल आप क्रैक करो, आपको सीधा सीबीआई इंस्पेक्टर जो है, मतलब सीबीआई में आपको ज्वाइनिंग जो है, सीबीआई आईबी में आपको ज्वाइनिंग जो है वो हो जाएगी। बाकी सीबीआई की अपनी इंटरनल रिक्रूटमेंट भी निकलती रहती है, आप इनकी वेबसाइट पे जाते रहा करिए। आपको देखिए, अगर आपको लगता है कि कहीं कोई ऑर्गेनाइजेशन आपको ज्वाइन करनी है तो उस ऑर्गेनाइजेशन की वेबसाइट पे जाइए, वहां रिक्रूटमेंट होता है, वैकेंसीज होती है, उसको क्लिक करिए, आपको पता चल जाएगा किसकी क्या वैकेंसी है। कई बार हम लोग ये नहीं करते, लेकिन ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि सब ऑनलाइन है। हमारे कोर्स को आप अवेल करो, स्ट्रेस एडिक्शन टाइम, जिंदगी बदल जाएगी। Thank you so much.